एक और corona से हल्की राहत और सुखद समाचार आगे आ रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर शहर में corona के ही प्राथमिक लक्षण जैसे कि तेज बुखार, सर्दी, खांसी, बदन दर्द जैसे आम लक्षण वाली वायरल फीवर ने नाक में दम कर रखा है, तो वहीं शहर के सभी दवाखाने हाउसफुल की स्थिति में नजर आ रहे हैं।
ज्ञात हो कि हर वर्ष बारिश की शुरुआत के साथ ही मच्छरों और मक्खियों से उत्पन्न होने वाली बुखार, मलेरिया, गैस्ट्रोपीलिया, डेंगू मलेरिया जैसी जानलेवा बीमारियां साथ आती है। बारिश के कारण जगह जगह पानी रुकने से मच्छरों की संख्या में इजाफा होता है, तो वहीं नदी नालों में बहने वाले गंदे पानी से पेयजल आपूर्ति प्रभावित होने से व गंदा पानी पीने से डायरिया जैसी बीमारियां होना आम बात होती है। इन जानलेवा बीमारियों से बचने का एकमात्र उपाय है वो सतर्कता। फिर भी अनजाने में खुले में रखे पदार्थ का सेवन, बासी खाना, घरों के आसपास और कूलर या बर्तन में भरे जल की उचित समय साफ सफाई न करना, जिससे मच्छरों की उत्पत्ति बढ़ती है और हमारी छोटी सी लापरवाही जानलेवा साबित होने में देर नहीं लगती। साथ ही यह बीमारियों के कीटाणु संसर्गजन्य होने के एक दूसरे के संपर्क में आने वालों को भी अपनी चपेट में लेते हैं, जिससे कई बार जान का भी खतरा बना रहता है। साथ ही अधिक आर्थिक नुकसान भी उठाना पड़ता है। सावनेर शहर में भी इन दिनों वायरल बीमारियों के साथ साथ डेंगू मलेरिया ने अपने पैर पसारना शुरू कर देने से शहर हर अस्पताल मरीजों से पटे पड़े हैं। नगर प्रशासन के स्वास्थ्य विभाग, शहर के इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के पदाधिकारी डॉक्टर शहर में जन जागृति अभियान चलाकर नागरिकों को सचेत कर रहे हैं। इस जन जागृति अभियान में शहर के कुछ निजी डॉक्टरों ने इस बीमारियों से संबंधित लक्षण एवं बचाव हेतु प्रसिद्धि पत्रकों द्वारा भी जन जागृति की जा रही है। तो वहीं नगर प्रशासन द्वारा मच्छरों की रोकथाम हेतु नेट फॉगिंग एवं नालियों में मलेरिया ऑयल का छिड़काव किया जा रहा है तथा आशा वर्कर व प्रशिक्षकों नर्सिंग ट्रेनियों के साथ घर घर पहुंचकर नागरिकों से अपने घरों को आसपास बारिश के तथा गंदे पानी का जमाव न होने देना, पीने का पानी उबाल कर पीना, अगर किसी को उपरोक्त लक्षण दिखाई देने पर तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र पहुंचने की सूचनाएं दी जा रही है। BCN news के लिए सावनेर से किशोर डुंडले की रिपोर्ट।